Divya Sharma www.myfitnessbeauty.com.
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं divya sharma. आज मैं आपको बताने जा रही हूं कि अगर आप अखरोट खा रहे हैं और आपको उनका फ़ायदा नहीं हो रहा तो इस वीडियो में ज़रूर जान लें कि अखरोट खाने का सही तरीका क्या है जिससे हमें उनका पूरा फ़ायदा मिल सके। हमें अपना जीवन को स्वस्थ और निरोग बनाए रखने के लिए आयुर्वेद का सहारा ज़रूर लेना चाहिए। आपको हमारी वीडियोस में ऐसे ट्रीटमेंट मिलेंगे जिनके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है और उन्हें करना भी बहुत आसान है। अब जानते हैं अखरोट खाने का सही तरीका ताकि उसके सारे बेनिफिट्स हमें मिल सकें और जानते हैं अखरोट खाने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। सबसे पहले इनके फ़ायदों के बारे में बात करें तो जिनकी भी नसें ब्लॉक होती हैं या फिर बॉडी की कोई नस ब्लॉक है तो यानी उन्हें ये ट्रीटमेंट ज़रूर लेना चाहिए, यानी उन्हें अखरोट ज़रूर खाने चाहिए। उसके अलावा जिनके भी घुटनों में, जोड़ों में या फिर बॉडी की मतलब ये कह सके कि हड्डियों में अगर दर्द रहता है तो उन्हें भी अखरोट ज़रूर खाने चाहिए। अखरोट खाने से हड्डियां मजबूत बनती हैं। इसके अलावा जिन जो भी डायबिटिक पेशेंट हैं उन्हें भी अखरोट ज़रूर खाने चाहिए। अखरोट खाने से डायबिटीज़ कंट्रोल में रहती है। ये हमारी बॉडी में शुगर लेवल को कम करता है। जो भी लोग अपनी बॉडी में एनर्जी लेवल लो फील करते हैं उन्हें भी अखरोट ज़रूर खाने चाहिए। इसके अलावा अखरोट के जो फायदे हैं वो जिनको भी पेट से रिलेटिव कैंसर हो जाता है या फिर ये कह सकें जो भी लोग ये चाहते हैं कि उन्हें पेट का कैंसर कभी नहीं हो, उनको भी अखरोट ज़रूर खाने चाहिए। अच्छी नींद लेने के लिए अखरोट बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हैं। जो भी लोग अपने दिल को स्वस्थ रखना चाहते हैं उनको भी, यानी कि अपने हार्ट को एक्टिव रखना चाहते हैं, उन्हें भी अखरोट ज़रूर खाने चाहिए। बालों और स्किन के लिए, यानी कि बालों को हेल्दी बनाए रखने के लिए और स्किन को शाइनी और हेल्दी बनाए रखने के लिए भी अखरोट बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हैं। जो भी लोग अपना वेट लूज करना चाहते हैं उन्हें भी अखरोट ज़रूर खाने चाहिए। तो और इसके अलावा ये तो हम सब जानते हैं माइंड को शार्प करने के लिए अखरोट बहुत बेनिफिशियल है। इन्हें ब्रेन फूड भी कहा जाता है। अब बात करते हैं इन्हें खाने का तरीका क्या है। आपको चार अखरोट लेने हैं, चार अखरोट की गिरी लेनी है और उन्हें एक गिलास दूध में बॉईल करके ले लेना है। रात के टाइम इसे खाना है।
जैसे हम खजूर वगैरह को बॉईल करते हैं वैसे ही आपने दूध में अखरोट को बॉईल करना है अच्छे से। उसके बाद आपने चीनी मिक्स नहीं करनी, आप चाहें तो इसमें टेस्ट के लिए मिश्री मिक्स कर सकते हैं। ऐसे लेने से आपको ये सारे के सारे फायदे ज़रूर मिलेंगे। जिनको भी अखरोट खाने के बाद फायदा नहीं हो रहा वो इस तरीके से इसे अखरोट को यूज करेंगे तो आपको इसके बेनिफिट जरूर मिलेंगे। ये थी इंफॉर्मेशन, अखरोट को सही तरीके से खाएं और उसके बेनिफिट लें। ये इंफॉर्मेशन आपको कैसी लगी प्लीज अपने कमेंट्स के द्वारा जरूर बताइए। मेरी वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे जरूर शेयर करें। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की इंफॉर्मेशन, उसके अपडेट्स भी आपको मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.